नमस्कार दोस्तों, NK monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। प्रस्तुत है chanakya neeti के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो। chanakya neeti को पूरी तरह और बेहतर ढंग से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आचार्य Chanakya कहते हैं अधूरा ज्ञान हमेशा घातक होता है। दोस्तों, संबंध बनाने से पहले जरूर जान लें महिलाओं के ये तीन रहस्य। कौन से रहस्य, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, आचार्य Chanakya को भारत के इतिहास का सबसे विद्वान व्यक्ति माना गया है। Chanakya ने स्त्री पुरुष के संबंधों को लेकर जो नियम दुनिया को बताए हैं वो आज के युग में भी बिल्कुल सही हैं। उनकी बातों को जो स्त्री और पुरुष अपने जीवन में अपनाते हैं उनका जीवन हमेशा खुशियों से भरा रहता है। दोस्तों, वैसे तो आचार्य Chanakya ने खुशहाली भरे जीवन के लिए कई रहस्य बताए हैं, लेकिन शायद आचार्य Chanakya को इस बात का अंदाजा था कि किसी भी पुरुष को सबसे ज्यादा दुख तब होता है जब वो किसी स्त्री द्वारा धोखे का शिकार होता है। इसलिए खासकर आचार्य Chanakya ने पुरुषों को ऐसी स्त्रियों से सावधान रहने की सलाह दी है जो कि उन्हें धोखा दे सकती हैं। आचार्य Chanakya ने स्त्रियों के कुछ ऐसे रहस्य बताए हैं जिनसे कोई भी पुरुष किसी भी स्त्री के हाथों से धोखा खाने से बच सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, आचार्य Chanakya ने ऐसे लोगों से सावधान रहने की सलाह दी है जो औरतों की खूबसूरती देखकर शादी करते हैं। दोस्तों, अक्सर ऐसा देखा जाता है लड़के सुंदर लड़कियों की सुंदरता देखकर ही मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। इसलिए आचार्य Chanakya ने बताया है कि लड़की में सुंदरता से ज्यादा स्वभाव और उसके अच्छे लक्षणों पर ध्यान देना चाहिए। आचार्य Chanakya के अनुसार जिस लड़की का स्वभाव अच्छा होता है वो घर को स्वर्ग बना सकती है, और अगर लड़की का स्वभाव बुरा है तो वो किसी भी घर को बर्बाद कर सकती है। नंबर दो, आचार्य Chanakya के अनुसार शादी से पहले लड़की के अंदर सुंदरता नहीं बल्कि उसके संस्कार देखने चाहिए। दोस्तों, लाख सुंदर होने के बावजूद अगर उसमें संस्कारों की कमी है तो वो कभी भी अच्छी पत्नी साबित नहीं हो सकती। आचार्य Chanakya के अनुसार बुरे संस्कार वाली लड़की खुद ही पति पत्नी के रिश्ते को बचा नहीं सकती है।
नंबर तीन, दोस्तों ऐसी लड़कियां जो महंगे कपड़े और गहनों को ज़्यादा पसंद करती हैं, वो अक्सर किसी अमीर घर के लड़के से शादी करने का सपना देखती हैं। इसलिए अगर आपके पास किसी ऐसी लड़की से शादी का प्रस्ताव आता है तो सावधान हो जाएं, क्योंकि अगर आप उसकी इच्छाओं को पूरा नहीं कर पाएंगे तो वो आपको एक ना एक दिन धोखा अवश्य देगी। ऐसी स्त्री से विवाह करने से पहले उसकी मर्जी जरूर जान लें। ऐसी स्त्रियां शादी के बाद भी अपने प्रेमी के बारे में सोच विचार करती रहती हैं, इसलिए ऐसी स्त्रियों से सावधान रहना चाहिए। तो दोस्तों ये थे आचार्य Chanakya जी के कुछ बेहद अनमोल विचार जो मैंने आप लोगों के साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर किए। आई होप आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया होगा। दोस्तों इस वीडियो में आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया हमें comment में ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के chanakya neeti से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि फ्यूचर में हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।